the ranveer show clips में स्वागत है आपका। बस देखते रहो और सीखते रहो। जिंदगी में सबसे ज्यादा डर आपको किसी प्रोफेशनल सेटिंग में कब महसूस हुआ और उस डर को ओवरकम आपने कैसे किया?
प्रोफेशनल सेटिंग आपको बड़ा स्ट्रेंज लगेगा, लेकिन मैं जब नई नई ceo बनी थी, मैं किसी को जानती नहीं थी अपनी इंडस्ट्री में, ना बाकी सीईओज को मेरे से बीस साल बड़े थे, ना डिस्ट्रीब्यूटर लोग किसी को। तो मैं इवेंट्स में जाती थी और मैं फंडामेंटली एक बहुत शाय पर्सन हूँ और मैं किसी से बात नहीं कर पाती थी एंड मुझे घबराहट होती थी ऑफ बीइंग अननोन। एंड एक बार मुझे इतनी घबराहट हुई कि, कि अपनी इंडस्ट्री के सबसे बड़े इवेंट से मैं कॉन्फ्रेंस में गई, दो महीने हुए थे ceo बने, मैं भाग गई। मुझे छः बजे की फ़्लाइट लेनी थी, लेकिन मैं वहाँ पहुँची एंड I realise मैं किसी को नहीं जानती और कोई मुझे नहीं जानता। एंड अगर मैं एक शब्द में कहूँ, मैं इरेलीवेंट थी। तो मुझे उस इरेलीवेंस से डर लगा और मैं भाग गई। और मैंने कहा मैं जो भी करूँ यार, जिस जगह मैं काम करती हूँ मैं इरेलीवेंट तो नहीं हो सकती कि मैं जो कर रही हूँ वो इतना छोटा है कि कोई मेरे से बात नहीं करता, कोई मुझे जानता नहीं है, ऐसा तो नहीं हो सकता। तो मुझे इरेलीवेंस से बहुत डर लगता है।
बट ये असलियत होती है सीईओज की दुनिया की कि depending on your body of work
हाँ,
लोगों का बात करने का तरीका बदलता है।
ऑफ कोर्स बदलता है।
मतलब जो आपकी रेप्यूटेशन होती है उसके बेसिस पर आपको ट्रीट किया जाता है। It's true?
या या एब्सोल्युटली। आई थिंक जब आपका कोई ट्रैक रिकॉर्ड नहीं होता है, हम इन्वेस्टमेंट प्रोफेशन में कहते हैं सबसे वैल्यूएबल चीज़ क्या होती है, ट्रैक रिकॉर्ड। जो आपने ट्रैक रिकॉर्ड मीनिंग जो आपने पहले किया है, या आपका पास्ट परफॉर्मेंस है, आपकी डिलीवरी क्या होती है।
Numbers. जी,
तो ट्रैक रिकॉर्ड के फ़ायदे और नुकसान होते हैं, और मेरे पास कोई ट्रैक रिकॉर्ड नहीं था। और actually people are more forgiving जब आप जाने पहचाने हो, चाहे आपने पहले कोई काम नहीं किया हो लेकिन आप उसी इंडस्ट्री में पले बड़े हो, चाहे आप थर्ड रंग क्रिकेटर हो लेकिन आपने साथ साथ क्रिकेट खेला है। अब आप कहो कि मैं you know Fiji से ला के एक बंदे को इंडिया की क्रिकेट टीम में डाल दूँ, बाकी सारे तो सालों से एक दूसरे को जानते हैं, वो किसी को जानता नहीं है। He might be very good, लेकिन वो आया तो फिजी से। तो एक आउटसाइडर होने की फीलिंग, एक इरेलीवेंस जो एक आउटसाइडर की होती है, वो मेरे लिए बहुत, मुझे बहुत डर लगता है।
ओके, अगला सवाल मैम इस साइकोलॉजिकल राउंड का।
हाँ।
एमडी और ceo का रोल निभाने के लिए हिम्मत की ज़रूरत होती है। इस रोल को अपनाने के बाद आपने सेल्फ बिलीफ या हिम्मत के बारे में क्या जाना है?
हाँ,
मतलब क्या सेल्फ बिलीफ बदल चुकी है?
इस रोल को अपनाने के बाद मैंने ये सीखा है कि शायद एमडी और CEO को लोग सोचते हैं एक सुपरमैन है या सुपर वुमेन है जो केप लगा के घूमता है और सारी दुनिया का बोझ उस पर होता है और उसको वो बोझ अकेले सहना पड़ता है और वो किसी भी इंसान के लिए बहुत मुश्किल है। तो एक अमेरिकन कहानी वो है सेइंग शेयर द लोड, जिम्मेदारी बांटो, प्रॉब्लम्स बांटो।
हम्म।
और मैंने सेल्फ बिलीफ के बारे में और हिम्मत के बारे में सीखा है क्योंकि अकेले, और मैंने ये गलती बहुत की है in my early days of CEO कि मुझे लगता था हर प्रॉब्लम मेरी जिम्मेदारी।
जी।
एंड I have realise कि विद इन माई ऑर्गेनाइजेशन मुझे एक छोटी सी फैमिली, नॉट साढ़े तीन सौ लोगों की फैमिली, बिकॉज वो बहुत मुश्किल है, पाँच छः लोगों की फैमिली क्रिएट करनी पड़ेगी जो मेरा ट्राइब है आपके लिए, वो उनके साथ मैं सच्चाई से बोलूँगी, उनके साथ मैं अपनी प्रॉब्लम शेयर करूँगी और हम मिल के सॉल्व करेंगे। और उनकी हिम्मत से मुझ में, मेरे में हिम्मत आती है और मेरी हिम्मत से उनमें हिम्मत आती है। एंड मुझे लगता है एवरी टाइम मेरे यहाँ कोई क्राइसिस आता है, खासकर कम्युनिकेशन का, क्योंकि हमारे यहाँ होते हैं क्राइसिस, हमें उन्हें कम्युनिकेट करना होता है। साढ़े तीन सौ लोगों को जब मुझे लगता है मैं कैसे एक बात बताऊं, तो मैं पहले इन पाँच छः लोगों से बात करती हूँ।
जैसे कि कैसी बात हो सकती है जो आपको साढ़े तीन सौ लोगों को बतानी होती?
से आपका एक, आपकी कंपनी में बहुत सारे डिविजन्स हैं, आपको एक डिवीज़न को सेल करना है या आपको एक बिजनेस बंद करना है या आपका प्रॉफिटेबिलिटी जितना होना चाहिए था साल का उतना है नहीं, ऐसी बहुत सारी बैड न्यूज़ तो बहुत होती है और ये हमें बतानी पड़ती है। आ, तो कैसे बताएं? या आपके यहाँ एक बहुत इंपॉर्टेंट टीम मेंबर है जो छोड़ के जा रहा है, जिसका बिजनेस पे बहुत बड़ा इम्प्लीकेशन हो सकता है, ये सारी सारी प्रॉब्लम्स आती हैं हमारे बिजनेस में। पहले मुझे लगता था कि ये इनको मैं कैसे फेस करूँगी, कैसे बताऊँगी, लेकिन अब मेरा जो चार, ये पाँच छः लोग हैं, पहले मैं उनसे बात करती हूँ और मैं कहती हूँ देखो ये प्रॉब्लम आने वाली है, अब मुझे इसमें आपकी हेल्प चाहिए। And all of them usually end up saying यार हमें आप पे भरोसा है, अब आप हमें बताओ हम कैसे, and they have much better ideas to handle these things than me. और उससे मेरे में बहुत हिम्मत आती है। जब आपको एक जनरल को पता हो कि उसकी सेना उसके साथ खड़ी है तो फिर वो जंग जीत सकता है।
मतलब बेसिकली आपकी हिम्मत आपके आसपास के लोगों की वजह से बढ़ती है।
और जब आसपास के लोग साथ ना हो और आप अकेले हो तो हिम्मत आना बहुत मुश्किल है मेरे लिए,
आई थिंक किसी भी इंसान के लिए बहुत कम लोन वुल्फ ओरिएंटेड इंसान होता है।
किसी भी इंसान के लिए। हाँ, बहुत कम lone wolf oriented. One of my bosses in a crisis in 2020 told the organization something very nice. He said कि क्राइसिस से निकलने का एक बहुत अच्छा तरीका है कि हम सब थोड़ा स्माइल ज़्यादा करते हैं, क्योंकि when people see other people smiling शायद थोड़ी सी हिम्मत आती है। तो हमारी रिएक्शंस भी, our actions are reactions of what we see to others ना।
तीसरा सवाल, आपके लाइफ के इस फ़ेज़ में सबसे बड़ा डर क्या है?
मीडियोक्रिटी।
अभी भी?
दैट मेरे पास, and see mediocre, I am someone जो अपने स्टैंडर्ड्स रेज करना चाहती हैं, तो मेरे पास इतनी अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ आती हैं अब, सो मैनी ग्रेट अपॉर्चुनिटीज़। कभी कभी तो मैं आंख बंद करके कहती हूँ कि यार मेरे पास इतनी अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ कैसे आ रही हैं, मैं इन सबको जस्टिस कर पाऊंगी।
Type A personality.
Type A personality.
<laughs>
So that fear of mediocrity, that I don't want to waste the opportunity to have impact, because opportunity इतनी अच्छी आ रही है।
कोई एंड गोल है?
नहीं, पहले था लेकिन अब नहीं है।
क्या था पहले?
पहले सोच थी कि कभी सरकार ज्वाइन करूँगी, एक टाइम पे बिजनेस ओरिएंटेड सोच थी, सरकार सोच थी, अभी नहीं है, क्योंकि मैंने सीखा है कि इम्पैक्ट, सी मेरा एक गोल है इम्पैक्ट क्रिएट करना, एंड I have realised कि impact is not dependent on आप नौकरी क्या करते हो और आप रोल क्या करते हो।
हम्म।
आप पॉडकास्टर होके भी बहुत इम्पैक्ट क्रिएट कर सकते हो, आप एंटरप्रेन्योर या ceo होके भी कर सकते हो, और आप इन सब रोल्स में होके भी नहीं कर सकते। तो माय मिशन इज़ इम्पैक्ट. अब कैसे वो रियलाइज होगा, मैं ज़िंदगी के लहर के साथ चलती चलूँगी। एंड यू नो क्या हो जाता है, यू डू थोड़ा सा वेल इन लाइफ, मैं अपने टीम को भी ये कहती हूँ, एक कंप्लेसेंसी आ जाती है, जो आप कह रहे थे ना कि मैंने मैं बहुत अच्छा किया है, और लोग भी आपको कहने लगते हैं कि आपने ये बहुत अच्छा किया, आपने वो बहुत अच्छा किया है, लोग आपके साथ फ़ोटो लेने लगते हैं, ये सारी चीज़ें होने लगती है, और उसी वक्त मुझे लगता है आप स्लिप हो जाते हो और आपकी एक हंगर कम हो जाती है। मुझे स्टैंडर्ड रेज करना है, मेरा डर है स्टैंडर्ड गिर ना जाए।
मैं मानता हूँ अगर किसी भी पॉजिटिव चीज़ का डर है दिल में तो अच्छी बात होती है।
मुझे भी लगता है, मैं अभी भी स्पीकिंग करने जाती हूँ in front of thousands of people, पाँच मिनट तक मुझे डर लगता है before going on stage. That point जब before you wear the mic and you go on stage, मेरे मन में अभी भी थोड़ी सी घबराहट होती है कि क्या मैं इन लोगों को खुश कर पाऊंगी, क्या ये लोग ताली बजाएंगे, क्या इनको लगेगा हमारा आना वर्थ है। अभी मैं मेरे दिमाग में ये घूमता है, एंड आई थिंक ये डर अच्छी चीज़ है।
आ, हमारे कॉमन फ्रेंड है, मेरे भाई है मनीष पांडे, उनसे सालों पहले, चार पाँच साल पहले, आ, जब हमारे YouTube के नंबर्स बहुत गिर चुके थे, मैं तब उनसे एक बार एक फ़ेज़ में बात कर रहा था कि यार क्या मेरा फ्यूचर क्या है अब, because the numbers have really fallen, और ये podcast से पहले का फ़ेज़ है।
हाँ।
आ, तो मैंने उनसे ये भी कहा कि मुझे बहुत डर है कि मैं एरोगेंट बन चुका हूँ इसलिए नंबर्स गिर चुके हैं। उन्होंने कहा कि शायद अब बने हो, शायद नहीं बने हो, but the important thing is कि डर तो है दिल में और उस डर को पकड़ के रखो।
करेक्ट। इसको मैं अंग्रेजी में शब्द कहती हूँ, इसको प्रोडक्टिव पैरानोया।
It's paranoia but थोड़ा सा प्रोडक्टिव है। अब वो पूरे टाइम पैरानॉइड होंगे तो इट्स अनप्रोडक्टिव पैरानोया। लेकिन मेरे साथ भी हुआ है, जब कभी हमारे नंबर्स मंथली सेल्स नंबर्स गिने हैं तो मुझे लगा है क्या हम कंप्लेसेंट हो गए हैं क्योंकि अच्छा हो गया है, एंड थोड़ा सा फिर डंडा then to yourself and you see pick up again.
I think age और एक्सपीरियंस के साथ इसी प्रोडक्टिव पैरानोया को कैसे हैंडल करें वो आप हम्म, कि डर है, डर क्या होता है?
Handle और चैनलाइज करना,
डर एक अंदर की एनर्जी होती है, उस एनर्जी के साथ आप क्या करोगे अब? जैसे एग्जाम के पहले अगर आपको नर्वसनेस फील हो रही है वो एक्चुअली अच्छी बात है।
वो अच्छी बात है। स्टेज के पहले अगर आपको नर्वसनेस फील हो रही है तो आप तैयारी करोगे, नहीं तो आप क्या करोगे, आप जिनके सामने बोल रहे हो आप उनको फॉर ग्रांटेड लेने लगोगे कि ये तो मुझे सुनने आएंगे, ये तो ताली बजाएंगे।
हम्म। <laughs>
ये कभी नहीं होना चाहिए। आपको अपना कंटेंट पे तभी भी उतनी मेहनत करनी चाहिए, आपको अपनी प्रिपरेशन पे तभी भी उतनी मेहनत करनी चाहिए। आई थिंक मैंने आपके ही शो पे सुना था from Abhishek Bachchan that he said Amitabh Bachchan's greatest fear on every Sunday is will people come.
हम्म। दोस्तों ऐसे ही बहुत सारे क्लिप्स अपलोड किए हैं इस चैनल पर। चैनल को एक्सप्लोर करो, देखते जाओ और सीखते जाओ।